दोहजार उन्निस के लोगसभाद चुनाव में हार के बाद से शांत मुद्रा में पड़ी कॉंग्रिस में अब दोहजार चौबिस लोगसभाद चुनाव के नस्दीक आते ही जान भूपती गई किसी ने कोई तो मंत्र दे दिया है कॉंग्रिस साला कमान को जो अभी तक अपने दिगजों को नजर अन्दास कर देने वाली कॉंग्रिस अध्यक्षपत का चुनाव तो करा ही रही है साथ ही ऐसी यात्रा निकाल रही है जिसे पूरे भारत के लोगों से संपर्ख साथ सके हर किसी को धरातल पर जाकर अपने इराबों से रूबरू करा सके तब ही तो भारत जोड़ो यात्रा निकाली जा रही है हालंकि इस यात्रा को लेकर सवाल जरूर उठे लेकिन कॉंग्रस का तो मानना है कि भारत तूट रहा है इसलिए इसे जोडने के लिए वो ये यात्रा निकाल रही है कॉंग्रस को यकीन है कि कन्या कुमारी से कश्मी तक निकाली जा रही इस यात्रा के जरिये वो भारत को भी जोड़ेगी और भारत के लोगों को भी अपने साथ जोड़ लेगी भारत के लोगों का विश्वास जीत लेगी उनसे संपर्क बैठा लेगी तो फिर क्या पता लोग सभाचुनाव में इसका फायदा भी हो ही जाए और फिर कॉंग्रस ने अपनी सियात्रा के जरिये मीडिया में भी तो अपने लिए जगे बना ही ली है हर कोई इस यात्रा के बारे में बात कर रहा है चाहे बीजेपी तंजी कस रही हो लेकिन चर्चा तो हो ही रही है पिछले तीन साल में तो कॉंग्रिस के बारे में ये चर्चा भी नहीं हो रही थी और राहूल गांधी भी बीच बीच में यात्रा में कुछ ना कुछ अलग कारेस यात्रा को पने लिए सफल बनाने में जिटेक हुए है आप देखिए ना दो दिन की ब्रेक के बाद गुरुवार को जब कॉंग्रिस की ये भारत जोड़ो यात्रा करनाटक के मानिया में थी तो यहां राहूल गांधी ने कुछ ऐसा किया कि वो लाइम लाइट में आ गए वो सुर्खियों में चा गए वो सोशल मीडिया पर चा गए क्यूंकि वो यात्रा में दोड़ लगा गए और वो भी करनाटक के पूर्व मुख्यमंत्री सिध्रमया के साथ जी राहूल गांधी ने गुरुवार को करनाचक में करनाचक के पूर मुख्यमंत्री सिध्रमया के साथ दोड़ लगा दी वीडियो में साथ देखा जा सकता है राहूल गांधी सिध्रमया का हाथ पकड़ते हैं और फिर दोनों नेता दोड़ने लग जाते हैं जब दोनों नेता दोड लगाना शुरू करते हैं तो फिर वहां मौजूदा नेता भी दोडने लगते हैं। कुछ दूर तक राहूल गाधी सिधरमया के साथ दोडते हैं। सोशल मीडिया पर इस वीडियो को लगातार शेर किया जा रहा है और लोग राहूल गांधी के इस वीडियो पर अलग अलग तरह के प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। फिट रहो नहीं तो करनाटक में बहुत से लोग डीके शिवकमार भी फिट नजरा रहे हैं। वैशाली चौधरी ने लिखा इस भागदोड भरी जिंदगी में टेंशन फ्री रहना है तो राहूल गांधी से सीखो अब तक 41 चुनाव हारे कोई गम नहीं। कृष्ट गांधी ने लिखा जब चलते चलते रहूल गांधी ने लगाई दोड पूरा काफिला साथ में दोड पड़ा। रितु चौधरी ने लिखा दिन भर की धकान के बाद भी चहरे पर हसी के साथ दोड राहूल गांधी और सिध्रमया। कौंग्रस नेता डौक्टर राजेश मिष्टरा ने लिखा फूरी सी खुशी ठोड़ी सी हसी और ज़रा सी दोड ये है भारत जोडो यात्रा हमारे नेता श्रीराफूल गांधी जी। दा भारत नाव नाम की यूजर ने लिखा कॉंग्रिस की भारत जोड़ो यात्रा के बीच करनाचक में मज़ेदार नजारा दिखाई दिया यात्रा में भाग लेने पहुचे करनाचक के पूर्वख्यमंत्री सिधरमया राहूल गांधी के साथ बद्यात्रा में शामिल होने आए राहूल गांधी ने हाथ पकड़ा और दौर पड़े 75 साथ के सिधरमया तो कुछ इस तरह से लोगों ने राहूल गांधी के साथ दोड़ लगाने पर प्रतिक्रिया दी वही सोशल मीडिया पर राहूल गांधी के एक और फोटो वाइरल हो रही है जिसमें चलते चलते राहूल के साथ चल रहीं कॉंग्रिस के अंत्रे मध्यक्ष सुनिया गांधी के जूतों की लेस खुल जाती है तो राहूल गांधी मां के शूस की लेस बंदते नजर आए कॉंग्रस ने भी मालिक करहाट की मोजी बना कर इस कोटों के साथ साज हकी तो अब आप हमें बताएं कि आपको राहूल गांदी की इस भारत जोड़ो यात्रा से कितनी उम्मीदे हैं यह जो चोटी छोटी चीजे कर जिस तरह से राहूल गांदी जनता के मन में उतरने की कोशिश कर रहे है आपको क्या लगता है कि 2024 की चुनाव में राहूल गांदी को इस से कोई भी फायदा होगा कि राहूल गानी अपनी सियात्रा के जरीय कॉंग्रोस की डूपती नहीं को पार लगा पाएंगे आप इस बारे में क्या सोचते हैं अपनी राह में कमेंट कर जरूर बताएं